हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम सीखेंगे GTA 5 में LAMBORGHINI HURACAN 2023 वाला मॉडल कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कोई भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को ओपन करना है। यहाँ पर GTA 5 mods की लिंक ओपन हो जाएगी। आप इस लिंक को सेव कर दीजिए, क्योंकि इसी वेबसाइट से आप सभी कार और बाइक को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ सर्च पर कोई भी नाम डालिए और सर्च कीजिए। अब हमें यहाँ पर LAMBORGHINI HURACAN को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो गई है। अब हमें फोल्डर को ओपन करना है और राइट क्लिक कर कर फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद इस जिप फाइल को डिलीट कर दीजिए और फाइल को छोटा कर दीजिए। अब हमें OpenIV को खोलना है। अगर आपने अभी तक OpenIV को इंस्टॉल नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उसे देखकर इंस्टॉल कर लीजिए। OpenIV खुलते ही एडिट मोड को ऑन कर लीजिए। अब मोड में जाइए, अपडेट में जाइए, 64 में जाइए, DLC पैक में जाइए। अब राइट साइड टेक्निका वाले फोल्डर को ओपन करिए और इस टेक्निका वाले फोल्डर को ड्रैग कर कर OpenIV में DLC वाले फोल्डर में ड्रॉप कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं हमारी टेक्निका वाली फाइल यहाँ पर आ गई है। अब बैक आइए, दोबारा बैक आइए, 64 के नीचे अपडेट डॉट आर पी एफ में जाइए, कॉमन्स में जाइए, डेटा में जाइए और नीचे आइए, DLC लिस्ट को राइट क्लिक करिए, एडिट में जाइए और स्क्रॉल डाउन करिए। तो हमें LAMBORGHINI TECNICA को स्क्रिप्ट में ऐड करना है। इस टेक्स्ट को कॉपी करिए, अब एंटर प्रेस करिए ताकि नई लाइन में कर्सर आ जाए। अब यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। अब इन दोनों स्लैश में जो भी लिखा है उसे इरेज कर दीजिए और टेक्निका वाले फोल्डर को राइट क्लिक करिए, शो मोर ऑप्शन में आइए और रीनेम करके इस टेक्स्ट को कॉपी कर लीजिए। अब इन दोनों कर्सर के बीच में पेस्ट कर दीजिए। तो यहाँ पर हमारी स्क्रिप्ट ऐड हो गई है। सेव कर दीजिए और सभी फाइल्स को क्लोज करिए। अब GTA 5 को ओपन कर लेना है। जब तक गेम लोड हो तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम में भी डीएम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी गेम लोड हो गई है। सबसे पहले F8 की और आपके पास लैपटॉप है तो F N plus F eight की को प्रेस करिए ताकि menyoo trainer ओपन हो जाए। अब ऑब्जेक्ट स्पूनर में जाना है ऑब्जेक्ट स्पूनर को ऑन करना है। स्पॉन एंटिटी में जाना है, व्हीकल में जाना है और लास्ट वाले इनपुट मॉडल में जाना है। अब यहाँ पर टेक्निका लिखना है और एंटर करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी कार आ गई है। अब हम इसका कलर चेंज करेंगे। कार पर राइट क्लिक करिए ताकि उसकी प्रॉपर्टी खुल जाए। अब नीचे आइए और मेन्यू कस्टम में जाइए। अब पेंट्स में जाइए, प्राइमरी पेंट्स में जाइए, क्लासिक में जाइए। आप यहाँ से कोई भी कलर को चूज़ कर सकते हैं। हम इसका लाइम ग्रीन वाला कलर रखते हैं। अब बैक आना है और स्पॉट मोड को ऑफ कर देना है और F8 की को प्रेस करना है ताकि menyoo ट्रेनर ऑफ हो जाए। तो आप देख सकते हैं हमने LAMBORGHINI HURACAN सक्सेसफुली ऐड कर दी है। अब गेम का मज़ा लीजिए। ऐसे ही gaming रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को देखते रहिए।